नमस्कार आप सोबों का स्वागत है आज मैं फिर से आम के बागीचे में लेकर के आपको लोगों को आई हूँ ये मेरा दर्भंगा का आम है माईके में फ़ला हुआ है बहुत सारा पेर है करीब 10-15 पेर हैं वहाँ तो कुछ पेर का बीडियो का बना करके भाई भेजा बहुत सारा आम खला हुआ है जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये वैसे तो यहाँ हलमान जी का बहुत ही ज़्यादा उपद्रभ है पर फिर भी काफी सारे आम लगे थे तो इतना अभी बचा परा है देखते हैं आगे और कितना बसता है तो तीन चार पेर का ही वीडियो भाई बना करके भेजा है तो उमीद है ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा चैनल पे नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर ले बेल आइकन ओन कर ले पहले से जुरे हैं तो कॉमेंट करके ज कॉमेंट करके जरूर बताइए कि वीडियो में ये कमी है आपके वीडियो में और कॉमेंट करना ना बूले ब्लोग बड़ी मुस्किल से वीडियो बनाते हैं तो इसलिए किसी का भी वीडियो आप वाच करे तो तीन चार मिनट जरूर कर ले अगर बड़ा वीडियो है तो और अगर 3-4 मिनट का ही वीडियो है तो फुल वाच जरूर करें और बिना लाइक और कॉमेंट किये ना जाएं यह आग रहा है यह मैं सिर्फ अपने वीडियो के लिए नहीं बोल रही हूँ आप जिन किसी का भी वीडियो देखें सबों के लिए कह रही हूँ क्योंकि बहुत मिहनत के बाद लोग वीडियो तयार करते हैं तो जो लोग इस चैनल पे हैं वाइटी फैमली के लोग हैं उन्हें तो पता ही है तो यह आम देखकर के जरूर आप लोग बताईए कि यह वीडियो कैसा लगा और आम कैसा लग रहा काफी स्वादिष्ट ही यह आम होता है अब कुछ दिन में दस बारा दिन में इस आम को तोड लेंगे क्योंकि यह काफी तयार हो चुका है और तोड़ने के वा तीन से चार दिन में यह सारा आम पक जाता है खाने लाइक हो जाता है इसमें कारवाइट या कुछ भी नहीं डालना पड़ता तो यह क्योंकि बिल्कुल अच्छे से तयार हो गया है यह आम पेर में ही तो काफी छोटा छोटा ही पेर है मेरा भाई भाइक हाथ से ही तुरवा लेता है किसी को बुला करके और वहाए थोड़ा सा जो उचा है वो बॉंडरी पे चड़ करके तोड ले देते हैं भाईया और यहां तीन चार पेर साल भर फलता है हर साल भर में चार सीजन का फल आता है उसमें चार बार आम फलता है उसका वीडियो भी कुछ दिन बाद बना के भेजेगा अभी उसमें मज़र आ रहा है एक राउंड का भाई ने तोड लिया और दूसरे राउंड का बहुत सारा चोटा आम है मतर के साइज का है और सरसो के साइज का है उस पेर में एक आम बनता है और दूसरा मजजर आ जाता है तो बहुत ही अच्छा है वह खाने में भी स्वादिष्ट है यह हमारा माईके का घर है आप लोग समझी गए होंगे देख करके क्योंकि पेर का वीडियो आम का वीडियो दिखा रही हूँ और सामने घर आ रहा है तो यही है और कौन-कौन लोग दरभंगा से है जरूर कॉमेंट करके बताईएगा और वीडियो कैसा लगा जरूर बताई और उमीद है यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा फिर से एक रिक्वेस्ट अगर नए है तो चैनल को भी ना सस्क्राइब किये ना जाए अगर पहले से जुरे हैं तो कौमेंट लाइक करना और तीन से चार मिनट का वीडियो वाच करना ना छोड़े किसी का भी तो पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों को बहुत-बहुत स्वाह धन्यवाद थैं थैंक यू